नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ आप सभी का Apni Apps चैनल पर। आज का जो वीडियो है कोटक महिंद्रा बैंक से रिलेटेड है। अगर आप अपने कोटक महिंद्रा बैंक बैंक एप्लीकेशन का MPIN भूल गए हैं या उसे रीसेट करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे वो मैं आज की वीडियो में बताऊंगा। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है फटाफट से सब्सक्राइब कर दो, ऐसे ही और वीडियोज़ आपको मिलते जाएंगे। तो कोटक बैंक का एप्लीकेशन ओपन करो, ओपन हो जाता है लेकिन लॉगिन नहीं हो पाता है। लॉगिन के लिए आपको लगता है MPIN. जैसे मैं इस 811 के टैब पर जाऊं तो आप देखें, या तो बोलता है टच आईडी, अगर आपने कर रखी है तो टच आईडी से हो जाएगा, वरना बोलता है MPIN. ये मत सोचिएगा कि टच आईडी हर जगह काम आएगी। जब ट्रांजैक्शन करते हैं तो MPIN ही काम आता है, टच आईडी से काम नहीं चलता भाई साहब। तो ध्यान में रखिए कि MPIN याद रहना चाहिए। अगर भूल गए हैं तो क्या करेंगे, सिंपल स्टेप है वो बता देता हूँ। कोटक महिंद्रा बैंक का एप्लीकेशन खोलेंगे, या तो आप कोटक इस पर चले जाएं, इस वाले टैब पर चले जाइए, यहाँ पर जाएंगे तो आपको बोलेगा MPIN डालो, आप नहीं डालेंगे तो नीचे ऑप्शन मिलेगा ऐड CRN, यानी दूसरा बैंक अकाउंट जोड़ें, forgot MPIN, forgot MPIN, या फिर आप अपना MPIN भूल गए, या फिर स्किप लॉगिन। स्किप करता हूँ लॉगिन को, ठीक है, स्किप कर दिया, इसका मतलब अभी मेरा जो है लॉगिन नहीं हुआ। तो forgot MPIN वहां से भी आप कर सकते थे। अगर वहां से नहीं करना है तो आप ये भी एक काम कर सकते हैं कि इन तीन डंडियों पर टैप करेंगे। डंडियों पर टैप करते ही यहाँ पर आपको नीचे की तरफ ऑप्शन मिलेगा forgot MPIN का, तो इस पर आप टैप करेंगे, आपको सीधा लेकर जाया जाएगा reset your MPIN to get access to mobile banking वाले पेज पर। आपका CRN ऊपर की तरफ आपको लिखा मिल जाएगा, उससे हमें कोई मतलब नहीं है, इसलिए मैंने आपको ब्लर कर दिया है आपके लिए। Personal detail, we need to verify your mobile number by sending an SMS from your phone. Please make sure you are using your registered mobile number with this handset. तो आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो इसी मोबाइल के अंदर होना चाहिए। वो सभी एप्लीकेशन में MPIN सेट करते समय यही चीज़ होती है। If you are using multiple SIM card, ensure that the SMS is being sent from the right one. सही सिम कार्ड से मैसेज जाना चाहिए। Regular SMS charges will apply, जितने भी अप्लाई, जितने भी चार्जेस है एक रुपये दो रुपये वो लगने वाले हैं। ठीक है भैया, कंटिन्यू, और कोई ऑप्शन ही नहीं है। देखिए दूसरा तरीका भी है यहाँ पर कि आप अपना debit card credit card के थ्रू इस MPIN को change कर दें, या फिर आप नेट बैंकिंग के थ्रू कर दें। तो हम पर्सनल डिटेल के तरफ से जाते हैं या फिर debit card से करके देखते हैं। और देखिए एक और भी विधि है, अगर आप अपना MPIN भूल गए हैं और आपके आपको मतलब इतना पूरा झंझट नहीं करना है, तो आप ये देखिए यहाँ पर एक और ऑप्शन दिया गया है, इन्होंने दिया है कि forgot your MPIN, no worries, SMS MPIN space CRN two five six seven six seven eight eight from your registered mobile number to set your MPIN for further assistant. ठीक है भाई, ये करके देखते हैं। Five six seven six seven double eight, five six seven six seven double eight, इस पर करना है पिन स्पेस CRN, अबे CRN लिखना है, फोर एट, तो ये सी आर एन मैंने ब्लर कर रखा है आप लोगों के लिए, ये सेंड कर देता हूँ मैं अपने नंबर से। देखते हैं इनकी तरफ से क्या रिप्लाई आता है, तब तक वापस अपनी ऐप पर चलते हैं। तो आप देख रहे हैं हैविंग ट्रबल कॉल अस, अगर ट्रबल अभी भी है तो भाई कॉल कर लो बोल रहे हैं, ठीक है। और हम क्या करते हैं, debit card यूज़ करते हैं, ओके, सबमिट करते हैं, देखते हैं क्या इससे MPIN, देखिए सेट MPIN का बटन आ जाता है यहाँ पर। थर्ड है नेट बैंकिंग, ये आप कर सकते हैं। नेट बैंकिंग मेरा नहीं है तो मैं पर्सनल डिटेल्स ही डालता हूँ। यहाँ पर कंटिन्यू करता हूँ। एक चीज़ मैं आपको दिखा चुका हूँ वो मैसेज करके, जो कि अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ, इनकी तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं आया है। तो अब हम पर्सनल डिटेल वाले चेक करेंगे। debit card का तो हमने देख लिया कि MPIN सेट करने के लिए इन्होंने बोल दिया था कि भाई कर लो। अब हम करेंगे कंटिन्यू, कंटिन्यू करेंगे, send secure S M S now, एक एस एम एस भेज देते हैं अपनी रजिस्टर्ड सिम कार्ड से। हमने भेज दिया है, अभी देखते हैं कितने समय में हमको MPIN change करने के लिए ऑप्शन दे देते हैं। तो ये देखिए आपसे पूछा जा रहा है मम्मी का नाम बताइए, जो भी आपका मतलब आपने हो सकता है एक बार चूज़ किया हो कौन सा क्वेश्चन है आपके लिए। फिर योर पैन नंबर डालना पड़ेगा या डेट ऑफ बर्थ डालना पड़ेगा। Please make sure the details match what you gave us when you open your account. Okay, PAN number डाल देते हैं और डेट ऑफ बर्थ डाल देते हैं। ओके, अपने आप को जो है अपन यहाँ पर पक्का कर देते हैं। तो देख, देख सकते हैं दोस्तों कि अपनी पर्सनल डिटेल जैसे ही आपने यहाँ पर डाली वो यहाँ पर आपको वापस लेकर के आती है कि अपना MPIN नया सेट कर लीजिए। तो आप यहाँ पर देखिए, आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है कि do not use repeated और सिक्वेंशियल नंबर्स, एक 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 वन टू थ्री फोर फाइव इस प्रकार का मत यूज़ करिए, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा रिस्की आपके लिए हो जाएगा। दूसरा है कि do not use any of your last two pins, last two M pins. आपके पुराने कोई दूसरे आपने मतलब इससे पहले ये जो MPIN आपने अभी रखा हुआ था जो भूल गए आप, उससे पुराने अगर आपको याद है तो भी उनको यूज़ करने की कोशिश मत कीजिए, क्योंकि वो नहीं होंगे, बैंक अलाउ नहीं करता है, और क्योंकि वो आपने बताया हो सकता है किसी को। और तीसरा है कि do not use an M PIN similar to your personal details like C R N, mobile number, date of birth E T C. एक MPIN ऐसा रखिए जो कि थोड़ा सा तकलीफ आपको भी भले याद रख, याद रखने में हो सकते हैं, लेकिन दूसरों को आप ना बता सके। लोग गैस कर लेते हैं ना कि आपका तो डेट ऑफ बर्थ यही है तो यही MPIN होगा, एक बार उन्होंने करके देखा हो गया तो उनके तो चांदी हो जाएगी। तो बस आपको ये करना है, सेट MPIN, MPIN के लिए आपको क्या करेंगे, आप अपना नया पिन यहाँ पर डालेंगे, पुराना पिन तो डालने की जरूरत है ही नहीं, तो नया पिन डालते हैं। देखिए यह successful created a new M PIN, ये यहाँ पर बता रहा है, मतलब आपका जो नया पिन है वो बन चुका है। इस तरीके से आप अपनी MPIN change कर सकते हैं। अभी मैं वापस से जो एक बार आपको लॉगिन करके बता देता हूँ, तो इससे यूज़ करेंगे हम, और आप देख सकते हैं कि मैं लॉगिन कर चुका हूँ। तो ये दोस्तों तीनों तरीके मैंने आपको बता दिए क्या क्या आप कर सकते थे। अगर आपको अभी भी कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब, और कमेंट सेक्शन में बताइएगा वीडियो कैसा लगा है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।